नमस्कार, आप देख रहे हैं KKR NEWS और आपके साथ मैं हूं आरती गहलोत। आइए शुरुआत करते हैं खबरों की।
जबलपुर में एक सनसनीखेज अपहरण के प्रयास का मामला सामने आया है, जिसे पुलिस के होश उड़ गए क्योंकि जिस वाहन के जरिए अपहरण की कोशिश की गई है वह कोई आम वाहन नहीं बल्कि पनागर तहसीलदार की गाड़ी है। विजयनगर सीएसपी तुषार सिंह ने बताया कि दरअसल यह गंभीर घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई है, जिसमें चार लोग और एक महिला पनागर तहसीलदार नीता कोरी की गाड़ी को लेकर विजयनगर थाना क्षेत्र के अंतर्गत कचनार सिटी के पास रहने वाली सीमा पचौरी के घर पहुंचे थे। लेकिन गनीमत रही कि उस दौरान सीमा पचौरी नाम की महिला अपने पति के साथ पास के ही डॉक्टर के यहाँ पर परामर्श लेने के लिए गई थी। जैसे ही न आरोपियों को यह मालूम चला कि वह डॉक्टर की क्लिनिक पर है, वह वहां पर भी पहुंच जाते हैं और महिला के साथ अभद्रता करते हुए उसके पति के अपहरण की कोशिश करने लगते हैं। महिला की चीख पुकार के चलते वह सब वहां से भाग खड़े होते हैं। वहीं महिला द्वारा अपहरण करने का प्रयास करने वाले लोगों में एक व्यक्ति की पहचान कर ली गई है, जो कि उनके यहाँ पर ही काम करने वाला ड्राइवर दीपक रजक बताया जा रहा है। वहीं तहसीलदार नीता कोरी ने जब उनकी गाड़ी के दुरुपयोग को लेकर सवाल किया गया तो नीता कोरी ने महिला सीमा पचौरी को स्पष्ट किया है कि उनका वाहन गैरेज पर ठीक होने गया था, ऐसे में उनकी गाड़ी का दुरुपयोग जो हुआ है उसके बारे में उन्हें कोई जानकारी नहीं है। बहरहाल महिला ने विजयनगर थाना पुलिस के पास शिकायती आवेदन दिया है, जिस पर पुलिस ने जांच के बाद आगे कार्रवाई की बात कही है। वहीं महिला सीमा पचौरी ने आरोप लगाया है कि शासकीय अधिकारी की गाड़ी का दुरुपयोग करते हुए इस तरह खुलेआम अपहरण करने वाले लोग समाज के लिए एक बड़ा चैलेंज बन गए, क्योंकि जहां एक ओर पुलिस चप्पे चप्पे पर तैनाती की बात करती है तो वहीं दूसरी ओर इस तरह दिन दहाड़े अपहरण का प्रयास अपराधियों के अंदर पुलिस के खौफ पर सवाल खड़े करता है। जबलपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट।
क्या घटनाक्रम था?
अ, मेरे मेरे आज मेरी क्या तबीयत ख़राब थी तो मैं अपने मिस्टर के साथ डॉक्टर के यहाँ गई थी। तो जैसे ही डॉक्टर के यहाँ गई तो एक बोलेरो आके खड़ी हुई और मेरे मिस्टर को आने उनने पकड़ के खींच लिया। तो जैसे ही गाड़ी में बैठाने लगे यानी अपहरण करने लगे तो मैंने उस गाड़ी का देखा कि वो तहसीलदार की गाड़ी थी। तो फिर हमने उनसे बोला ये क्या कर रहे हो? तो उनने हमारे साथ भी बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी करी और जैसे ही हमने बोला कि हम विजय आने अपने थाने विजयनगर थाने फ़ोन लगाते हैं तो वो गाड़ी लेके भाग गए। फिर हम जब घर आए तो हमारे बच्चों ने बताया कि मम्मी एक गाड़ी घर पे भी आई थी। फिर हमारे यहाँ कैमरे लगे हैं, उसमें हमने देखा कि ये वही गाड़ी थी जो लोग हमारे यहाँ आने हमको पकड़ने के लिए, हमारे मिस्टर को पकड़ने के लिए आए थे। उसके बाद फिर हम विजयनगर थाने गए, वहाँ हमने कंप्लेंट कराई और एक वो अधिकारी की गाड़ी थी। बाद में फिर हमने पता किया कि तहसीलदार नीता कोरी मैडम है, उनकी गाड़ी थी। उनसे हमारी बात हुई तो उनने बोला कि हमारी गाड़ी हमारा ड्राइवर रखा है, हमारे घर जगह नहीं थी इसलिए हमने उसका उसको दिया, पर ये शासन की गाड़ी का ये दुरुपयोग कर रहा है, दिन दहाड़े अपहरण कर रहे हैं।
तो क्या आपके साथ भी आप अपहरण का प्रयास किया था कि सिर्फ पति के?
नहीं, हमारे मिस्टर के साथ किया था, हमारे साथ बदतमीज़ी बस करी थी, बस ज़बरदस्ती बैठाल रहे थे।
किसी
बाद में जब हमने गाड़ी में देखा तो उसमें हमारा ड्राइवर भी था, जितेंद्र रजक।
तो जितेंद्र रजक से आपकी फिर कोई बातचीत हुई या पुलिस ने संपर्क करने की कोशिश करी?
नहीं नहीं, कोई बात नहीं हुई हमारी, बल्कि कोरोना काल में हमने उसको नौकरी पे लगाया कि अभी कोविड में तो कहीं जाना ही नहीं पड़ता, तो भी हम उसको दस हज़ार रुपये महीने दे रहे थे, कोई काम धाम भी नहीं था तो भी हम दे रहे थे।
आ, क्या लगता है कि मतलब ये पैसे के लिए सब सारी चीज़ें घटनाक्रम जो आपके पति क्या करते हैं?
हमको तो ऐसा ही लग रहा है। आ, खेती करते हैं, पाटन में खेती है हम लोग की।
तो पुलिस से आपने शिकायत करके क्या मांग करी है?
पुलिस पुलिस से हमने अब शिकायत करी है, एफ आई आर करवा दी है।
पुलिस ने क्या आश्वासन दिया है आपको?
पुलिस ने अभी तो कुछ आश्वासन नहीं दिया। अब यही मांग करते कि दिन दहाड़े ये लूटपाट ना हो। कोविड के चलते हुए अब ये होने लगा कि दिन दहाड़े लूटपाट हो रही है।
मतलब ये माना जाए कि मतलब जितनी मुस्तैदी होनी चाहिए पुलिस की उतनी नहीं है।
बिल्कुल नहीं है। सौ नंबर आई थी पहले, सौ नंबर के जाने के बाद फिर जब हमने एसपी साहब को फ़ोन किया तब फिर पुलिस आई थी हमारे यहाँ।
मामला जिसमें तहसीलदार की गाड़ी सीसीटीवी के क्या मामला है पूरा?
हाँ इसमें एक सीमा पचौरी है जो कचनार सिटी विजयनगर में रहती हैं। उनका अपने ड्राइवर के साथ किसी बात को लेके मतभेद हुआ, जिसमें उन्होंने ड्राइवर को बुलाया, समय पे वो नहीं आया तो उनकी कुछ कहा सुनी हुई। इस पर से ड्राइवर अपनी माता और अपने दो मित्रों के साथ उनके घर गए, जो कि सीसीटीवी कैमरा जो उन्होंने प्रोवाइड करवाया उसमें भी दिख रहा है। इसके पश्चात फिर वो डॉक्टर के यहाँ भी गए, वहाँ पे इनकी थोड़ी कहा सुनी हुई, गाली गलौज हुई, जिस पर से उन्होंने आज सुबह दिन में 12 बजे 1 बजे के लगभग आके एफआईआर दर्ज कराई, जिस पे एफआईआर दर्ज कर ली गई है और उस पर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
ये जो सीसीटीवी में तहसीलदार साहब की गाड़ी दिख रही है सर तहसीलदार साहब से कुछ बात हुई इस विषय में?
नहीं, इसमें तहसीलदार जी का कोई भी लेना देना नहीं है, वो वैसे भी कोरोना पॉजिटिव हैं और संबंधित उनके ड्राइवर जो हैं वो संभवतः इनके मित्र रहे हैं, तो वो गाड़ी उनके पास रही है तो उसका उन्होंने आने के लिए उपयोग किया है। बाकी मामला आगे विवेचना में लेके जब उनसे पूछताछ, उनके कथन लिए जाएंगे तो स्पष्ट होगा।
हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।